Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस environment by Shankar IAS academy के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे। chapter 4 में हम लोग हैं, Aquatic Ecosystems पार्ट 9 में आज ये चैप्टर रहने वाला है। पिछले पार्ट में हम लोगों ने Coral Reefs के बारे में बात की थी कि कोरल्स क्या होते हैं, कोरल्स और ज़ूएंथेलाई का किस तरीके से सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, corals hard coral soft corals होते हैं, जो हार्ड कोरल्स होते हैं वही Coral Reefs बनाते हैं। और हम लोगों ने टाइप्स ऑफ Coral Reefs के बारे में भी पढ़ा था, जैसे कि फ्रिंजिंग रीफ्स है, पैच रीफ्स है, बैरियर रीफ्स है, अटॉल रीफ्स है। इंडिया में भी हमने 4 जगह की बात की थी जहां पर रीफ्स पाई जाती हैं, ठीक है। और कौन सा ऐसा रीजन है जो सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्स है, ये भी हम लोगों ने बात की थी। और मैंने आपको बताया था एक इंपॉर्टेंट टर्म जो था कि Coral Bleaching. आज हम लोग इसी Coral Bleaching के टर्म को लेकर बात करेंगे, समझेंगे कि Coral Bleaching क्या होता है, इसके होने के कारण क्या-क्या है और किस तरीके से इसको बचाया जा सकता है, मतलब इसको रोका जा सकता है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस video सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है, हेल्पफुल लग रहा है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह आपसे मिस ना हो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए Coral Bleaching, ठीक है, मैंने आपको कल भी थोड़ा सा लास्ट टाइम पर बताया था कि ब्लीचिंग का मतलब क्या होता है। ब्लीचिंग का मतलब है कि कोरल का जो कलर है, ठीक है, वो कैसा हो गया है, पेल हो गया है, यानी कि फीका पड़ गया है, ठीक। इसका मतलब मैंने आपको पहले ही बताया था कि Coral Bleaching does not means the death of the coral, ठीक। इस चीज को ध्यान रखेंगे। ये सिर्फ एक तरीके से अगर आप समझें तो डीकलरेशन है, ठीक है, यानी कि उसका जो कलर है वो चला जाएगा। यही चीज यहां पर लिखी गई है कि कलर क्या हो गया है, पेल हो गया है, ठीक। होता क्यों है, it occurs when the densities of zooxanthellae decline, ठीक है। जो ज़ून्थलाई जो एल्गी है जो इसके ऊपर रहती है, किसके ऊपर, जो हमारा कोरल्स होते हैं, कोरल पॉलिप्स जो होते हैं उनके ऊपर रहती है, ठीक है, तो वो क्या हो रही है, उनकी डेंसिटी कम हो गई, यानी कि उसकी जो घनत्व है वो कम हो गया है। दूसरा, ये जो कोरल पॉलिप्स है ये एक एनिमल है, हमें पता है zooxanthellae algae that is a plant. तो ये जो इसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है इसका कंसंट्रेशन क्या हो गया है, विद इन द ज़ून्थलाई फॉल कर गया, यानी कि कम हो गया है, ठीक। अब यहां पर देखिए नीचे आपको एक फिगर की हेल्प से चीजें थोड़ा सा दिखाई गई हैं। ये एक हेल्दी कोरल है, ठीक। इसमें जो आपको ये छोटे छोटे इस तरीके के डॉट्स दिख रहे हैं, these dots are your zooxanthellae, ठीक है, ये एल्गी है। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि कोरल थोड़ा सा स्ट्रेस्ड है। स्ट्रेस्ड अगर कोरल होगा तो algae will leave the coral, ठीक है, एल्गी जो है कोरल को छोड़ के चली जाएगी, जैसे आपको यहाँ पर दूर दूर दिख रहा है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा ये डॉट्स जो आपको दूर दूर दिख रहे हैं, these small dots are only your zooxanthellae या फिर एल्गी, ठीक। इसके बाद आप देख सकते हैं कि ब्लीच्ड कोरल, ये लास्ट कंडीशन है जहां पर हम कह सकते हैं कि coral is left bleached and vulnerable. अब यहां पर आप देखेंगे कि इसका जो कलर है वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। यहां पर नीचे भी आप देख सकते हैं it has completely turned white, ठीक है। तो this is your Coral Bleaching, ठीक है।
इसके कारण वगैरह क्या है, जैसे यहाँ पर भी आपको साइड में दिख रहा है कि ओशियन टेम्परेचर का चेंज है, रन ऑफ या पॉल्यूशन की वजह से है, सनलाइट के ओवर एक्सपोजर की वजह से है और एक्सट्रीम लो टाइड्स की वजह से। ठीक है, अब ये सारे के सारे हम इसको डिटेल में आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर इस फिगर का जो मकसद है वो ये है कि आपको ये समझाना या ये दिखाना कि किस तरीके से जो कोरल है वो हेल्दी कोरल से स्ट्रेस्ड कोरल में और स्ट्रेस्ड से उसके बाद ब्लीच्ड कोरल में टर्न हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। When corals bleach they commonly lose 60 to 90% of their zooxanthellae and each zooxanthellae may lose 50 to 80% of its photosynthetic pigments. यानी कि यहां पर दोनों चीज हो रही है एक तरीके से अगर देखा जाए तो। ठीक है, अब देखिए इसको आप हमने कल भी समझा था कि फोटोसिंथेसिस के लिए जो कार्बन डाइऑक्साइड मिलना चाहिए जूनथलाई को, वो कहां से मिल रहा था? वो भी कोरल से मिल रहा था। ठीक है ना, क्योंकि कोरल जो एनिमल्स हैं व्हेन दे रेस्पायर, जब वो रेस्पिरेशन की प्रोसेस करेंगे तो दे विल लीव या they will, uh, exhale carbon dioxide, तो उस कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके जूनथलाई फोटोसिंथेसिस कर रहा था। अब वहां पर क्या है कि कोरल जो है, कोरल को तो नुकसान हो ही रहा है, क्योंकि कोरल को क्या मिल रहा था, जूनथलाई से खाना मिल रहा था, फूड मिल रहा था और कलर मिल रहा था। ठीक है, बदले में जूनथलाई को रहने के लिए जगह मिल रही थी, शेल्टर मिल रहा था और कार्बन डाइऑक्साइड मिल रही थी फोटोसिंथेटिक एक्टिविटीज के लिए। अब दोनों का ही नुकसान है, तो इस वजह से क्या है कि 60 टू 90% जूनथलाई जो है वो अलग हो गया है और जूनथलाई का भी लगभग 50 टू 80% जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है वो क्या हो चुका है, वो भी खत्म हो गया है, कम हो गया है। ठीक, इसके बाद अगर ये जो स्ट्रेस कॉजिंग ब्लीचिंग है, ठीक है, यहां पर ध्यान रखना है, स्ट्रेस कॉजिंग अगर ब्लीचिंग अगर ज्यादा सीवियर नहीं है, इज नॉट टू सीवियर, ठीक, और अगर ये टाइम के साथ डिक्रीज हो जाती है तो the affected corals usually regain their symbiotic algae within several weeks और अ फ्यू मंथ्स। ठीक है, जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि एक तरीके से Coral Bleaching कुछ नहीं है, बिछड़ने की प्रोसेस है। दो प्रेमी है, ठीक है, आपस में बिछड़ चुके हैं, अगर दोनों के बीच में चीजें जो है सही हो जाती हैं, कुछ समय के बाद नेगोशिएशन हो जाता है, तो दोनों वापस से आ जाते हैं, एक दूसरे के पास मिल जाते हैं और उसके बाद फिर से हंसी खुशी उनकी जिंदगी जो है चलने लग जाती है। सिमिलर इसको इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा फनी वे ऑफ रिलेशन है, लेकिन ठीक है, याद रखने से मतलब है जिसको आप जिस तरीके से भी याद रख सकें। अगर इस तरीके से आप याद रख सकते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज इसको आप सिंपल साइंटिफिक टर्म्स में या टेक्निकल टर्म्स में भी समझ सकते हैं कि Coral Bleaching का मतलब क्या है। ठीक है ना। और यहां पर मैंने फिर से बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा कि coral bleaching is not the death और not the end of the corals. ठीक है, it's a just a temporary decoloration. ठीक, टेम्परेरी डीकलरेशन है। इसको फिर से आप मतलब जो लोग अगर रिलेशनशिप में हैं या जिन लोगों ने चीज एक्सपीरियंस की हुई है, दे कैन फील कि अब जब आप दो लोग अगर होते हैं आपस में जब बिछड़ते हैं तो there is kind of a decoloration. ठीक है, it's not a, it's not a decoloration कि आपकी स्किन का कलर चेंज हो जाएगा, but it's a kind of decoloration, मतलब आप कह सकते हैं कि मेंटल, इमोशनल एक थोड़ा सा वो, वो उस तरीके की चीज है। ठीक है, मतलब जो इस, अ, एक्सपीरियंस से गुजरे हैं दे कैन रिलेट इट। ठीक है, तो ये बात आप समझ सकते हैं। तो वही चीज है, और वापस से अगर वो दोनों आपस में मिल जाते हैं तो देन एवरीथिंग, फिर जिंदगी फिर से जिसको कहा जाता है कि रंगों से भर जाएगी, ठीक है, खुशहाल हो जाएगी। तो वही चीज इसके यहाँ पर भी है। ठीक है ना। चलिए, ज्यादा इसको कोई, अ, पर्सनल लेने की जरूरत नहीं है, जो चीज मैंने यहाँ पर बताई है जस्ट एन एग्जाम्पल, अगर आप इसे रिलेट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज सिंपल आप इसको साइंटिफिक टर्म्स में समझिए, वो ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, जूनथलाई का लॉस अगर ज्यादा है, यानी कि प्रोलॉन्ग्ड अगर लॉस है, if the stress continues and depleted zooxanthellae populations do not recover, तो द कोरल होस्ट इवेंचुअली डाइज। क्योंकि देखिए खाना इसको मिल रहा है, ठीक है, अब कलर चलिए नहीं भी है कोई बात नहीं, कलर मान लीजिए चलो वो रूखा सूखा फीका ही सफेद रंग में भी काम चल जाएगा, लेकिन उसको खाना भी तो चाहिए। जूनथलाई उसको मेन चीज जो दे रही थी वो खाना दे रही थी, ठीक। अब खाना उसको अगर नहीं मिलेगा तो वो फिर अल्टीमेटली क्या है, मर जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि coral bleaching may lead to the death of the corals, but coral bleaching is not the death of the coral, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। Coral bleaching जो है कोरल्स की डेथ नहीं है, लेकिन it may eventually lead to death of the corals अगर वो काफी लंबे समय तक चलता है तो, ठीक। High temperature and irradiance stressors have been implicated in the disruption of enzyme systems in the zooxanthellae that offer protection against oxygen toxicity, ठीक है। हाई टेम्परेचर यानी कि टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से और इरेडियंस स्ट्रेसेस मतलब जो सोलर रेडिएशन होती है, ठीक है, अगर वो ज्यादा होती है तो उसकी वजह से क्या है कि जूनथलाई में कुछ इस तरीके का एंजाइम सिस्टम होता है जो उसको ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी से बचाता है, वो क्या हो जाता है, डिसरप्ट हो जाता है, ठीक है। ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी क्या होती है? ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी होती है कि जब ऑक्सीजन की मात्रा अगर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तब, ठीक है। जैसे कि अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो अगर ह्यूमन बींग्स को आप 4 लीटर पर मिनट से ज्यादा अगर ऑक्सीजन प्रोवाइड कराओगे तो इट्स नॉट गुड, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि ऑक्सीजन की ज्यादा मात्रा भी अच्छी नहीं है। और oxygen toxicity is a condition जब आप जो एयर आप ले रहे हो, जो एयर आप इनहेल कर रहे हो, अगर उसमें ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर बहुत ज्यादा है, यानी कि आप कहोगे कि कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन अगर ज्यादा है तो दैट इज नॉट गुड, फिर वहां से कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी उसके होते हैं, that is known as oxygen toxicity, ठीक है। तो ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी को जूनथलाई से बचाने, जूनथलाई को ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी से बचाते हैं जो एंजाइम्स, वो हाई टेम्परेचर और हाई रेडियंस के कारण क्या होता है, हाई रेडिएशन के कारण वो डिसरप्ट हो जाते हैं, ठीक। इसके बाद low and high temperature shocks, low and high temperature shocks मतलब कभी टेम्परेचर कम हो रहा है, कभी टेम्परेचर ज्यादा हो रहा है, alternating low and high temperature है, उसकी वजह से क्या होगा, that results in zooxanthellae low as a result of cell adhesion dysfunction. Cell adhesion का मतलब क्या है, एडेशन इज अ सिस्टम और adhesion is a process of attachment of two things of dissimilar fashion, ठीक है। दो चीजें जो आपस में जुड़ी हुई है, जो सिमिलर फैशन की होती है, उनको बोला जाता है कोहेजन, ठीक। और जो अलग-अलग नेचर की होती है वो अगर आपस में जुड़ी होती है that is known as adhesion. आप लोगों ने जो भी, जैसे बहुत सारे चीजें आती है चिपकाने वाली, जैसे एग्जांपल के तौर पर बताया फेविकॉल, फेविकॉल में आपने लिखा हुआ देखा होगा it is an adhesive bond, ठीक है, एडहेसिव बॉन्ड, ये एडहेसिव वर्ड आपने यहां भी देखा होगा, एडहेसिव। एडहेसिव का मतलब वही होता है कि दो चीजें जो चिपकी होती हैं आपस में विच हैव डिसिमिलर नेचर, ठीक है। तो यहां पर जो जूनथलाई है, जो आपका कोरल्स के ऊपर चिपकी हुई थी, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो उनका सेल एडिशन है वो डिसफंक्शन कर जाएगा, तो उस वजह से वो अलग हो जाएंगे। उससे यही चीज यहां पर लिखी गई है, this involves the detachment of the cnidarian endodermal cells with their zooxanthellae and the eventual expulsion of both cell types. ठीक है, जो निडेरिया है, निडेरिया क्या होता है, Cnidaria is a phylum, cnidarian phylum के ये जो एंडोडर्मल सेल्स होते हैं, ठीक है, दो टाइप के जो निडेरियंस होते हैं उनमें दो टाइप के सेल्स होते हैं। जो हमारा इनर मोस्ट सेल होता है दैट इज योर एंडोडर्मल, और जो आउटर सेल होते हैं, ठीक है, जो आउटर लेयर के सेल होते हैं they are known as ectodermal. ठीक, तो ये जो टेम्परेचर का हाई एंड लो हो रहा है, इसकी वजह से क्या होगा कि ये जो सेल डिसफंक्शन, जो सेल एडिशन डिसफंक्शन हो रहा है, उसकी वजह से जो एंडोडर्मल सेल्स है वो जूनथलाई को छोड़ देंगे, वो डिटैच हो जाएंगे, और इवेंचुअली जो एंडोडर्मल और एक्टोडर्मल दोनों तरीके के सेल्स हैं ये दोनों के दोनों जो है वो एक्सपेल हो जाएंगे, दोनों के दोनों हट जाएंगे, और इससे क्या होगा कि जूनथलाई जो है वो दूर हो जाएगी कोरल से। ठीक, इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि कॉजेस क्या है, what are the ecological causes of coral bleaching. ठीक है, देखिए, as coral reef bleaching is a general response to stress, it can be induced by a variety of factors alone or in combination. ठीक है, मतलब जो स्ट्रेस, जब भी कोरल्स के ऊपर स्ट्रेस पड़ेगा तो हाउ विल इट रिस्पॉन्ड, ये हमने कल भी बात की थी, it will respond by bleaching. और ये इंड्यूस किया जा सकता है वैरायटी ऑफ फैक्टर से अलोन, मतलब कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो अलोन भी काम कर सकते हैं, अकेले भी काम कर सकते हैं, और कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो कॉम्बिनेशन में भी काम कर सकते हैं। It is therefore difficult to equivocally identify the causes of coral events. ठीक है, यानी कि कोरल के जो ब्लीचिंग इवेंट्स हैं उसके फैक्टर्स को हम लोग इक्विवोक, अनइक्विवोकली, अनइक्विवोकली मतलब है अलग से, ठीक है, कि मतलब हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ यही फैक्टर जो है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, या Coral Bleaching जो हो रही है वो सिर्फ इसी फैक्टर की वजह से हो रही है कि सोलर रेडिएशन बढ़ने की वजह से हो रही है, या टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ही हो रही है, या वाटर में ज्यादा मतलब वाटर कम हो गया है Subaerial Exposure की वजह से ही हो रही है, ऐसा नहीं है। There are many factors which work in combination. ठीक है, तो यहां पर कुछ इस तरीके के स्ट्रेसर्स, स्ट्रेसर्स मतलब विच क्रिएट द स्ट्रेस, ठीक है, इस तरीके के स्ट्रेसर्स जो है they have been implicated in the coral reef bleaching events. Implicated का मतलब होता है जो इसमें शामिल है। ठीक है, सबसे पहला क्या है, दैट इज योर टेम्परेचर, और टेम्परेचर एक बहुत बड़ा कॉज है, it's a major cause. Coral species जो है that live within a relatively narrow temperature margin and anomalously low and high sea temperatures can induce coral bleaching. मैं आपको बताया कि लो और हाई टेम्परेचर अगर हो रहा है मतलब क्या हो रहा है, alternative low and alternative high, मतलब कभी ठंडा हो रहा है कभी गर्म हो रहा है, इसकी वजह से जो कोरल्स हैं उनको नुकसान पहुंचता है। ठीक है, क्योंकि ये बहुत नैरो टेम्परेचर मार्जिन में रहते हैं, मतलब इनका जो टेम्परेचर वेरिएशन है ठीक है, मतलब इनको टेम्परेचर वेरिएशन ज्यादा पसंद नहीं है, टेम्परेचर वेरिएशन इज लो। जैसे कि मैंने आपको कल भी कंडीशन बताई थी कि फेवरेबल कंडीशंस कोरल के लिए क्या है, पानी कैसा होना चाहिए, क्लीन वाटर, क्लियर वाटर और वार्म टेम्परेचर्स। तो वार्म टेम्परेचर्स मतलब बहुत ज्यादा गर्म नहीं है, लेकिन टेम्परेचर का वेरिएशन इनको पसंद नहीं होता। टेम्परेचर अगर वेरी करेगा तो भी इनकी Coral Bleaching हो सकती है, ठीक है। Bleaching is much more frequently reported from elevated sea water temperature, यानी कि अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ता है तो उसकी वजह से भी Coral Bleaching होगी, ठीक है। और bleaching event also occur during sudden temperature drops accompanying intense upwelling episodes, seasonal cold air outbreaks. अगर इस, इस तरह की चीजें भी होती हैं कि टेम्परेचर अगर एकदम से कम हो रहा है उसकी वजह से अगर अपवेलिंग हो रही है, अपवेलिंग का मतलब क्या है, जो पानी नीचे से ऊपर की तरफ को मूव करता है विद इन द सी, जो कोस्टल एरियाज में मूव होता है, ठीक है, वो हमने ज्योग्राफी में समझा है। इसके बाद अगर सीजनल कोल्ड एयर का आउटब्रेक, जिस समय ठंडी हवाएं चलती हैं, ठीक है, ठंडी हवाएं चलेंगी तो उससे क्या होगा, टेम्परेचर कम हो जाएगा, और टेम्परेचर अगर सडनली ड्रॉप करता है तो उसकी वजह से भी Coral Bleaching हो सकती है। ये एक मेजर कारण है, मुख्य कारण है, ठीक है। इसके बाद Solar Irradiance, मतलब जो सोलर रेडिएशन पड़ती है उसकी वजह से भी bleaching during the summer months during seasonal temperature and irradiance maxima often occurs disproportionately in shallow living corals and on exposed summit of colonies, ठीक है। जो पानी के ज्यादा अंदर होंगे उन पर सोलर रेडिएशन का उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा एज कंपेयर टू दोज जो शैलो है, यानी कि जो ऊपर के सरफेस पर पाए जा रहे हैं या जो पानी के अंदर बहुत ज्यादा सरफेस पर नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा डीप में नहीं है, उन पर इसका असर ज्यादा पड़ेगा, ठीक। Solar radiation has been suspected to play a role in coral bleaching, ठीक है। अब इसमें जो दोनों तरह की रेडिएशन की यहां पर बात की गई है, one is your photosynthetically active radiation, यानी कि पीएआर जो है 400 से 700 नैनोमीटर, ये लगभग हमारी विजिबल रेंज भी है, ठीक है, जिस विजिबल रेंज में हमें लाइट दिखाई देती है वो है ये। ये बेसिकली दिया क्या है, दिस इज योर वेवलेंथ, ठीक है। और अल्ट्रावायलेट जो है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की जो वेवलेंथ है, यानी कि 280 से लेकर 400, 280 से लेकर 400 नैनोमीटर तक, इन दोनों ही तरीके की जो रेडिएशंस हैं they are responsible for bleaching, ठीक है। ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन है वो और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, ये दोनों की दोनों Coral Bleaching के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इंफ्रारेड रेडिएशन जो होती है, जिसकी वेवलेंथ जो है 700 नैनोमीटर से ज्यादा होती है, वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इंफ्रारेड नहीं है, अल्ट्रावायलेट और एक तरीके से फोटोसिंथेटिकली एक्टिव भी कह सकते हैं या फिर विजिबल भी कह सकते हैं, ठीक है, it's one and the same thing, ठीक है। इसके बाद अगला है Subaerial Exposure. Subaerial Exposure का मतलब वही है कि ये हवा में एक्सपोज हो रहे हैं पानी से ऊपर आके। Sudden exposures of reef flat corals to the atmosphere during events जैसे कि एक्सट्रीम लो टाइड्स। अगर कभी लो टाइड्स बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है, लो टाइड्स अगर कम हो जाते हैं, कब होते हैं लो टाइड्स कम, ये आपको पता होना चाहिए। हम लोगों ने बात की है दो तरीके के टाइड्स, और जिसमें हम लोगों ने बात की है एक होता है स्प्रिंग टाइड्स। स्प्रिंग टाइड्स में क्या होता है कि हाई टाइड्स बहुत ज्यादा हाई होते हैं और लो टाइड्स बहुत ज्यादा लो होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में भी अगर, अब हालांकि स्प्रिंग टाइड्स में तो नहीं होगा क्योंकि ये तो एक बड़ा मतलब फ्रीक्वेंटली अकरिंग फिनोमेना है, या हम कह सकते हैं कि बहुत कम समय के लिए होता है, लेकिन अगर लो टाइड्स की सिचुएशन ज्यादा लंबे समय तक अगर बनी रहती है, तब जब इनका एटमॉस्फेयर में एक्सपोजर होगा तब इस तरीके की जो प्रॉब्लम है Coral Bleaching की वो हो सकती है, ठीक है। या फिर ENSO related sea level drops, ENSO क्या होता है, that is your El Nino southern oscillation, अगर इसके कारण जो सी लेवल में ड्रॉप आता है उसकी वजह से भी हो सकता है। Tectonic uplift can potentially induce bleaching, ठीक है। टेक्टोनिकली अपलिफ्ट अगर होगा तो पानी वगैरह अगर कम होता है, क्योंकि टेक्टोनिक अपलिफ्ट का मतलब क्या है कि जो सरफेस है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ को उठ रही है, तो उससे क्या होगा कि जो कोरल्स है वो पानी के बाहर आ सकते हैं, और अगर पानी के बाहर ये आएँगे तो एटमोस्फेयर में एक्सपोज होंगे तो भी इनकी ब्लीचिंग जो है वो बढ़ सकती है। इसके बाद अगला है that is your sedimentation. Relatively few instances of coral bleaching have been linked solely to sediment. It is possible, but it has not been demonstrated that sediment loading could make zooxanthellae species more likely to bleach. ठीक है, तो सेडिमेंटेशन से भी हो सकता है, लेकिन सेडिमेंटेशन से मतलब बहुत ज्यादा ऐसा कोई डेमोन्स्ट्रेशन देखने को मिला नहीं है, but it may be one of the cause जिसकी वजह से Coral Bleaching होए, ठीक है। अगला है fresh water dilution. Fresh water dilution का मतलब क्या है कि rapid dilution of the reef waters from storm generated precipitation and runoffs has been demonstrated to cause coral reef bleaching. Generally such bleaching events are rare and confined to relatively small and near shore areas. अब ये स्टॉर्म जनरेटेड प्रेसिपिटेशन मतलब अगर फ्रेश वाटर इसमें आता है तो, ठीक है, अगर फ्रेश वाटर आके मिल जाता है या फिर इस तरीके का रन ऑफ वगैरह जो है वो आके अगर इससे मिलता है तो वहां पर भी Coral Bleaching हो सकती है। हालांकि इस तरीके की Coral Bleaching जो होगी वो काफी रेयर है, ठीक है, और अगर होगी भी तो वो थोड़े से एरिया में ही कंफाइंड रहेगी, नियर द शोर्स, ठीक है, बहुत ज्यादा बड़े एरिया में ये नहीं होगी। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स की, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स की अगर एडिशन होगा यानी कि we move into the process of eutrophication, तो उसमें क्या होता है देखते हैं। Rather than causing coral reef bleaching and increase in ambient elemental nutrient concentrations, example ammonia and nitrate, actually increases zooxanthellae densities 2 to 3 times, ठीक है। अब देखिए न्यूट्रिएंट अगर ये रिच हो रहा है तो ज़ूएंथेलाई की जो मात्रा है ये तो बहुत ज्यादा बढ़ गई, ज़ूएंथेलाई जो है वो 2 से 3 गुना बढ़ जाएगा, ठीक। Although eutrophication is not directly involved in zooxanthellae loss, it could cause secondary adverse effects such as lowering of coral resistance and greater susceptibility of diseases. तो यूट्रोफिकेशन जो है उससे Coral Bleaching डायरेक्टली नहीं होगी, ठीक। क्यों नहीं होगी आप समझ सकते हैं, क्योंकि कोरल जो है मतलब जो ये ज़ूएंथेलाई है वो इंक्रीज कर रही है यूट्रोफिकेशन होने से, या हम कह सकते हैं कि न्यूट्रिएंट बढ़ने की वजह से, ठीक। और हमें पता है यूट्रोफिकेशन का मतलब क्या होता है, यूट्रोफिकेशन कब होता है, जब न्यूट्रिएंट रिचनेस होती है, यानी कि जब पानी में न्यूट्रिएंट बढ़ जाते हैं तब, ठीक। अब पानी में न्यूट्रिएंट बढ़ गए, यूट्रोफिकेशन की प्रोसेस है, और ज़ूएंथेलाई बढ़ रहा है, तो यहां पर हम ये नहीं कह सकते कि डायरेक्टली जो है वो क्या हो रहा है, ज़ूएंथेलाई का लॉस हो रहा है। ज़ूएंथेलाई का loss is nothing but your coral bleaching, ठीक है। तो बल्कि यहां पर क्या हो सकता है कि कोरल की रेजिस्टेंस जो है वो थोड़ा सा कम हो सकती है और उसमें कुछ बीमारियां लग सकती हैं, that way it can be affected, ठीक है। जरूरी नहीं है कि इससे Coral Bleaching होए।
ठीक, इसके बाद अगला है जीनोबायोटिक्स। जीनोबायोटिक्स क्या है, देखिए, zooxanthellae loss occurs during exposure of coral to elevated concentrations of various chemical contaminants, जैसे कि Cu, Cu मतलब कॉपर, हर्बिसाइड्स एंड ऑयल, ठीक है। तो इस तरीके की चीजों के साथ अगर जो जूनथलाई है अगर वो एक्सपोज होता है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा, जूनथलाई का लॉस होगा। Because high concentrations of xenobiotics are required to induce zooxanthellae loss, bleaching from such sources is usually extremely localized और आर ट्रांजिटरी, ठीक है। यानी कि इस तरीके की जो ब्लीचिंग होगी वो काफी लोकलाइज होगी, यानी कि वो उसी एरिया में होगी जहां पर इस तरीके के कंटेमिनेंट्स पाए जाएंगे, ठीक है, तभी जूनथलाई का लॉस हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा। और ट्रांजिटरी है, ट्रांजिटरी मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं transitory is a kind of a non permanent, या फिर आप कह सकते हैं टेम्परेरी प्रोसेस होगा, बहुत लंबे समय तक नहीं होगा। अगर पानी से इस तरीके के जो ये कंटेमिनेंट्स है ये खत्म हो जाएंगे, इनका असर खत्म हो जाएगा, तो फिर वापस से जूनथलाई जो है वो आ जाएगा, तो वहां पर फिर से Coral Bleaching की जो प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाएगी। इसके बाद next is your epizootics. Epizootics क्या होता है, देखिए, pathogen induced bleaching is different from other sorts of bleaching, bleaching, ठीक है। Epizootics is basically a kind of diseases जो होती है वो, ठीक है। एंड पैथोजेंस क्या है, pathogens are your micro organism causing diseases, जैसे कि हमारे जो वायरस है, बैक्टीरिया है, फंगाई है, प्रोटोजोआ है, ठीक है, कुछ और वॉर्म्स वगैरह है, पैरासाइट्स वगैरह है, they are all known as pathogens, ठीक। तो most coral diseases cause patchy और whole colony death and sloughing of soft tissues resulting in a white skeleton, not to be confused with bleached corals. यही मैं बता रहा हूं कि यहां पर व्हाइट स्केलेटन आ जाएगा, कैसे, क्योंकि हो क्या रहा है कि इस तरह की जो बीमारियां होंगी उसकी वजह से क्या होगा कि जो कोरल है, कोरल में जो डिजीज होगी उसकी वजह से क्या होगा कि पैची और होल कॉलोनी की डेथ हो जाएगी, ठीक। और उसके बाद जो उसके सॉफ्ट टिश्यूज है दे विल बी स्लफिंग, उसकी स्लफिंग होगी। स्लफिंग का मतलब होता है रिमूवल, ठीक है, removal of dead tissues, that is known as sloughing, ठीक। उससे क्या होगा कि उसका जो व्हाइट स्केलेटन है वो दिखने लगेगा, और व्हाइट स्केलेटन दिखने लगेगा तो हमें पता है कि Coral Bleaching के टाइम पर भी व्हाइट ही दिखता है, तो हमें लगेगा कि Coral Bleaching है, लेकिन वो Coral Bleaching नहीं है, वो एपिजूटिक्स की कंडीशन है जहां पर कोरल में क्या लग गई है, कोई बीमारी लग गई है, ठीक है। The few pathogens have been identified the cause trans to translucent white tissues the protozoan, ठीक है। इस तरीके के कुछ प्रोटोजोअन वगैरह है जिनकी वजह से एपिजूटिक्स होता है, या आप कह सकते हैं कि कोरल में कुछ बीमारी हो जाती है, डिजीज हो जाती है, लेकिन वो Coral Bleaching नहीं है, ठीक है। वहां पर किस तरीके से आप समझ सकते हैं कि डेथ हो रही है और जो सॉफ्ट टिश्यूज है उनकी स्लफिंग हो रही है। स्लफिंग का मतलब मैंने आपको बता दिया, it's a removal of dead tissues, ठीक है। तो उसकी वजह से जो उसका व्हाइट स्केलेटन एक्सपोज हो रहा है वो देख के लग सकता है कि it can be a bleached coral, लेकिन वो Coral Bleaching नहीं है, ध्यान रखेंगे आप, ठीक। चलिए, तो ये आपके कॉजेज हो गए। इसके बाद हम पढ़ लेते हैं कि government measures to protect mangrove forest and coral reefs और कोस्टल इकोसिस्टम की सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए हुए हैं, ठीक है। The government seeks to protect, sustain and augment mangroves and coral reefs in the country by both regulatory and promotional measures, ठीक है।
प्रमोशनल मेजर्स भी उठाए जा रहे हैं और रेगुलेटरी मेजर्स यानी कि रेगुलेशंस भी किए जा रहे हैं और चीजों को बढ़ावा भी दिया जा रहा है। Under the regulatory measures the coastal regulation zone notification 2011 and island protection zone IPZ notification 2011 regulates the development activities along the sea coast and tidal influenced water bodies. ठीक है कि ऐसी जगहों पर समुद्र के पास जो है वो डेवलपमेंटल एक्टिविटीज नहीं की जा सकती, वहां पर रेगुलेशंस है, मतलब रेस्ट्रिक्टेड नहीं है बट रेगुलेटेड है, मतलब वहां पर काफी ज्यादा रेस्ट्रिक्शंस इस तरीके से होंगी कि आप ये चीज कर सकते हैं, ये चीज नहीं कर सकते हैं, काफी सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस जो होते हैं वो यहां पर होंगे। ठीक, the mangroves and coral reefs areas are categorized as ecological sensitive areas, जो सीआरजेड है हमारा, that is your coastal regulation zone, where no new constructions are permitted except project relating to department of atomic energy के काम हो सकते हैं, pipelines, conveying systems including transmission lines ये हो सकता है, installation of weather radar for monitoring of cyclones movement and prediction by Indian Meteorological Department and construction of trans harbour sea link and without affecting the tidal flow of water. यानी कि इस तरीके की कुछ एक्टिविटीज जो है काफी रेगुलेटेड तरीके से हो सकती है, बाकी बहुत ज्यादा एक्टिविटीज यहां पर अलाउड नहीं है। ठीक, to enforce and implement the CRZ and IPZ notification, the Ministry of Environment and Forest has constituted the national and state UT level coastal management, coastal zone management authorities. इस तरीके की अथॉरिटीज बनाई गई है ताकि ये जो सीआरजेड यानी कि जो सीआरजेड और आईपीजेड है इनकी नोटिफिकेशंस को क्या किया जा सके, एनफोर्स या इंप्लीमेंट कराया जा सके। ठीक, the minister of the Ministry of Environment and Forest also provide financial assistance, यानी कि इनको ये फाइनेंस पैसे वगैरह की भी सहायता करती हैं, किनको, to the coastal states and union territories who so request under its centrally sponsored scheme for conservation and management of mangroves and coral reefs. ठीक, in addition, coral reef is included in Schedule 1 of the Wildlife Protection Act 1972. 1972 का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें 6 शेड्यूल है। शेड्यूल 1 के अंतर्गत उस तरीके के ऑर्गेनिजम्स को रखा जाता है जिनके खिलाफ, यानी कि जिनको अगर आप नुकसान पहुंचाते हैं तो आपको सबसे ज्यादा सजा का प्रावधान उसमें दिया गया है। ठीक है, तो इसीलिए इनका क्या है कि हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन की इनको किया जाता है क्योंकि ये शेड्यूल 1 में है। ठीक, हालांकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट वगैरह क्या है इसको हम लोग बाद में जाकर डिटेल में डिस्कस करेंगे, ये बुक में चैप्टर दिया हुआ है आपके। ठीक है, फिलहाल आप लोगों के लिए इतना जानना जरूरी है कि शेड्यूल 1 का मतलब क्या है कि अगर आप उसको नुकसान पहुंचाएंगे तो आपको सबसे ज्यादा सजा का प्रावधान है और इस तरीके के जो भी ऑर्गेनिज्म शेड्यूल 1 में होते हैं उनका सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन किया जाता है। ठीक, इसके बाद कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज भी हैं, जैसे कि 4 नेशनल पार्क हैं, 96 सेंचुरीज हैं एंड 3 मैरीन बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं जो क्रिएट किए गए हैं all over the country under the provision of the wild life protection act 1972 to conserve marine life including coral reef. ठीक है, कौन कौन से वो हैं, कहां कहां पर है, वो फिर से मैं कहूंगा कि इस तरीके से बताने का ऐसा कोई फायदा नहीं है। जैसे Gulf of Mannar national park है एक, ठीक है, या आप Gulf of Mannar biosphere reserve आप कह सकते हैं उसको। तो वो चीज़ हम जो है बाद में थोड़ा सा चीज़ों को समझेंगे, देखेंगे कौन सी चीज़ कहाँ पर है। अभी ऐसे बताने का फायदा नहीं है। जैसे हम लोगों ने रामसर साइट्स को डिस्कस किया था पूरे के पूरे मैप में मार्क करके, उसी तरीके से हम कुछ इंपॉर्टेंट जो national park, wild life sanctuaries, biosphere reserves वगैरह है उनको मार्क करेंगे तो चीजें हमें जो है बहुत ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, The Wildlife Crime Control Bureau has also been set up to strengthen the enforcement of law for control of poaching and illegal trade in wildlife and its product. ठीक है कि इलीगल जो पोचिंग वगैरह होती है, पोचिंग मतलब जो हंटिंग वगैरह होती है, शिकार वगैरह होता है, जो ट्रेड वगैरह होता है इलीगल, उसको रोकने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए इस तरीके की एक ब्यूरो बनाया गया है, that is Wildlife Crime Control Bureau. ठीक है, चलिए इसके बाद की initiatives to protect marine and coastal environments की बात कर लेते हैं। Coastal ocean monitoring and prediction system that is COMAPS being implemented from 1991 से इंप्लीमेंट किया जा रहा है। क्या करता क्या है ये? It assesses the health of coastal waters and facilitates management of pollution related issues. Program was restructured and modified in 2000, 2001 to include pollution monitoring, liaison, liaison मतलब होता है मेलजोल, regulation and legislation and consultancy services. तो इन चीजों को मॉनिटर करने के लिए इस प्रोग्राम को 2000, 2001 में रिस्ट्रक्चर किया गया, थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया। हालांकि ये प्रोग्राम करता क्या है, कोस्टल वाटर्स की हेल्थ को एसेस करता है कि कोस्टल वाटर्स की हेल्थ कैसी है, ठीक है, और पॉल्यूशन रिलेटेड इश्यूज को मैनेजमेंट कर, उसके मैनेजमेंट में फैसिलिटेट करता है। ठीक, 1991 से प्रोग्राम चला आ रहा है। अगला प्रोग्राम जो है that is your land ocean interactions in the coastal zone. ठीक है, launched in 1995, investigate the effect of global change on the coastal zone. ठीक, aims to develop on a scientific basis the integrated management of coastal environments. Coastal environments के integrated management की ये बात करता है। Next is integrated coastal and marine area management, launched in 1998, aims at integrated management of coastal and marine areas. ठीक, model plans for Chennai, Goa and Gulf of Kutch being prepared. तो बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट एज सच प्लान्स नहीं है, क्योंकि प्लान्स वगैरह आप लोगों के लिए जनरली वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो रिसेंट है। ठीक है, यानी कि पिछले एक दो साल में अगर कोई इस तरीके के प्लान्स वगैरह हैं तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप लोगों को कवर करने पड़ेंगे थ्रू दी करंट अफेयर्स। ठीक है, वो यहाँ पर एज सच बुक में, क्योंकि बुक थोड़ा सा इतनी ज्यादा अपडेटेड एज सच नहीं होती है, तो हम लोग जब अपने करंट अफेयर्स को पिछले एक डेढ़ साल का करंट अफेयर जब हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जनवरी 2019 से हम लोगों को करंट, सॉरी जनवरी 2020 से करंट अफेयर हमें पढ़ना होगा, क्योंकि 2021 के एग्जाम की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो उसका भी प्लान हम लोग कर रहे हैं कि किस तरीके से आप लोगों को कवर करवाया जाएगा। ठीक है, तो वहां पर अगर इस तरह की कोई चीज आई होंगी तो वो इंपॉर्टेंट है, वो एग्जाम में आ सकती है, अदरवाइज इस तरीके के जो प्रोग्राम्स वगैरह है ये एग्जाम में आने के चांसेस बहुत कम है। ठीक है, इसके बाद एक अगला प्रोग्राम दिया हुआ है, हालांकि Society of Integrated Coastal Management that is SICOM, launched in 2010, major national initiative है ये कोस्टल इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए। A professional body with experts in various aspects of coastal science and management इसका हिस्सा है। ठीक है, इसके बाद कुछ इंस्टीट्यूट्स बनाए गए हैं कोस्टल मैनेजमेंट के लिए। Notifications on coastal regulation zone that is CRZ 1991 As amended from time to time aims at protecting coastal stretches in India. इसका काम क्या है कि कोस्टल जो हमारा एरियाज है, जो कोस्टल लाइंस है, उसको प्रोटेक्ट करना। India has created institutional mechanism such as National Coastal Zone Management Authority and State Coastal Zone Management Authority for enforcement and monitoring of the CRZ notification. ठीक, इसके बाद these authorities have been delegated powers under the section 5 of Wildlife sorry Environment Protection Act 1986 to take various measures for protecting and improving the quality of the coastal environment and preventing, abating and controlling environmental pollution in the coastal areas. ठीक है, तो क्या करने के लिए है, कोस्टल environment की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, और साथ ही कोस्टल एरियाज में एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को प्रिवेंट करना है, मतलब कम करना है, ठीक है, कंट्रोल करना है और अबेट करना है, मतलब उसकी रोकथाम के लिए इस तरीके के जो प्रोग्राम्स वगैरह हैं या इस तरीके की अथॉरिटीज वगैरह हैं वो बनाई गई है। ठीक है, तो आज इसको इतना ही रखेंगे। थोड़ा सा इसमें एक पार्ट जो इस चैप्टर का बचा हुआ है वो आपका कुछ गंगा से रिलेटेड है, that is your Namami Ganga का एक प्लान है, उसके बारे में थोड़ा सा दिया गया है, और एक आध फंड्स के बारे में है कि क्लीन गंगा फंड है और आपका एनआरआई गंगा फंड है। तो इन चीज़ों के दो तीन फंड्स को लेकर बात की गई है, थोड़ा सा वहां पर I think कि उसको डिस्कस कर लेंगे। हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी इसीलिए नहीं है वो चीज़ें भी, क्योंकि काफ़ी पुराने, जैसे नमामि गंगे प्रोग्राम वगैरह है 2014-15 के आसपास से चला आ रहा है, तो काफ़ी पुराना हो चुका है, लेकिन कभी-कभी उसको लेकर कोई चीज़ जो है वो मतलब न्यूज़ वगैरह में आती है। ठीक है, तो बुक में दिया हुआ है तो उसको चलिए ठीक है एक लेक्चर लेके उसको चलो जल्दी से कवर कर लेंगे। फिर बाद में अगर उससे कुछ रिलेटेड डेवलपमेंट्स हुए होंगे, ठीक है, जो भी अगर न्यूज़ वगैरह में होंगे इन द रिसेंट वन और वन एंड हाफ ईयर्स, तो उसको हम लोग अपने करंट अफेयर्स के सेक्शन के साथ ही कवर करेंगे। ठीक है, तो मतलब कल का दिन जो रहेगा उसमें ये चैप्टर जो है आपका पार्ट टेंथ के साथ कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारे टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस पूरे के पूरी वीडियो सीरीज का जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं, साथ ही चैप्टर वाइज नोट्स भी मिल रहे हैं और क्विजेस भी वहां पर जो है बहुत जल्द अपडेट कर दिए जाएंगे। तो वीडियोस के थ्रू आप लोग पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं, नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली रिवाइज कर सकते हैं और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन को, अपनी तैयारी को असेस कर सकते हैं। तो कोर्स परचेस करने संबंधी अगर कोई टेक्निकल क्वेरी आप फेस करते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप के जरिए इस नंबर पर जुड़ सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी आपको डाउट है, कुछ आप पूछना चाहें, इस ईमेल आईडी के थ्रू कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O.
बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।